आप देख रहे हैं लाइव सेवन।
नमस्कार, लाइव सेवन विशेष में आपका स्वागत है। मैं हूं ज्ञान रंजन। दोस्तों, विशेष में आज हम चर्चा करने जा रहे हैं नीतीश का ऑपरेशन झारखंड। नीतीश कुमार की पार्टी जदयू की कभी झारखंड में बोलबाला थी, लेकिन पिछले एक दशक से अगर आप देखेंगे, नीतीश कुमार की पार्टी के लोग आते हैं, मीटिंग करते हैं, जाते हैं, लेकिन जो अस्तित्व होना चाहिए झारखंड विधानसभा में वो शून्य है। वो चाहे दो हज़ार चौदह का चुनाव हो या फिर दो हज़ार उन्नीस का विधानसभा चुनाव हो, दोनों ही चुनाव में नीतीश कुमार शून्य बटे सन्नाटा, उनकी पार्टी जदयू की स्थिति यहां रही थी। नीतीश कुमार ने जदयू के प्रदेश अध्यक्ष जो हैं खीरू महतो, उनको राज्यसभा भी भेजा बिहार से, लेकिन अब एक बार फिर नीतीश कुमार का ऑपरेशन शुरू हो चुका है और इस बार उनके यार, यानी पुराने यार जो हैं, झारखंड में विधायक हैं, निर्दलीय विधायक हैं, पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास को चुनाव हराकर वो निर्दलीय चुनाव जीते थे जमशेदपुर पूर्वी से, और उस समय भी नीतीश कुमार का सहयोग उनको मिला था चुनाव में। ये बात का इस बात को स्वीकार सरजू राय भी करते हैं। अब नए सिरे से जो ऑपरेशन शुरू हो रहा है नीतीश कुमार का झारखंड में, उस उनकी जो कमान है, जो तीर है उनका, उसको लेकर निकले हैं सरजू राय। जी हां दोस्तों, रविवार को सरजू राय जदयू में विधिवत शामिल हो गए और उनकी जो पार्टी है भारतीय जनतंत्र मोर्चा, उसका भी विलय जदयू में होने जा रहा है। बहरहाल, अब जो राजनीतिक गलियारे में चर्चा है, ये पटकथा एक दिन की नहीं है। अगर लोग सोच रहे हैं कि सरजू राय गए, जा करके नीतीश कुमार से मिले, उसके बीस दिन के बाद जो है सो नीतीश कुमार की पार्टी जदयू में उनको विधिवत शामिल कर लिया जाता है, ऐसा भी नहीं है। लगातार आप देख रहे होंगे कि जुलाई महीने से ही जदयू की बैठक होती है और जदयू झारखंड में पंद्रह सीटों की मांग करता है पहले, फिर ग्यारह बारह सीटों पर आता है। ये सिलसिला चलते रहता और इसी बीच सरजू राय की एंट्री हो जाती है, सरजू राय को शामिल करा लिया जाता है। दोस्तों, झारखंड में जदयू का कभी अस्तित्व था, अस्तित्व तो ऐसा था कि बाबूलाल मरांडी की सरकार भी जदयू के कारण से, जदयू समता पार्टी के कारण से ही चली गई थी और अर्जुन मुंडा मुख्यमंत्री बने थे।
लेकिन धीरे धीरे करके वो स्थिति कमजोर होती गई और आज जदयू शून्य बटे सन्नाटे की स्थिति में है। अब नए सिरे से नीतीश कुमार झारखंड में अपनी जमीन तलाश करने जा रहे हैं और उनके लिए जो है सो लॉन्चिंग पैड के रूप में मिले हुए हैं सरजू राय। और अब स्थिति क्या बन रही है, जो जानकारी मेरे पास आई हुई है कि ये पटकथा जो सरजू राय के जदयू में शामिल होने की है, उसके पहले तो ये समझ लें कि भले ही रघुवर दास को हरा करके विधानसभा दो हज़ार उन्नीस के विधानसभा चुनाव में रघुवर दास को निर्दलीय खड़े होकर के सरजू राय ने चुनाव में हरा दिया था, लेकिन फिलहाल जो स्थिति है सरजू राय अकेले चुनाव जीतने की स्थिति में नहीं है। ये अलग बात है कि वो जो कहें, लेकिन जो स्थिति है, जमीनी हकीकत है, और इसके लिए सरजू राय को तलाश थी, और तलाशी ऐसी थी क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जमशेदपुर पूर्वी विधानसभा सीट जो है उस पर लंबे अरसे से भाजपा का कब्जा रहा है। यानी नब्बे के दशक से ही भाजपा वहां पर अपना परचम लहराते आ रही है और दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में सरजू राय वहां से जीते थे रघुवर दास को हराकर। लेकिन अब जो स्थिति बनी हुई है, इस स्थिति में जो है सो जो जानकारी आ रही है कि सरजू राय वहां पर अपने आप को अकेले यानी निर्दलीय चुनाव लड़ने की स्थिति में आंक नहीं पा रहे हैं। और यही वजह है कि वो मिले थे जाकर के नीतीश कुमार से। नीतीश कुमार से उनकी याराना काफी चर्चित है। और आपको यह भी पता है कि सरजू राय लालू यादव का चारा घोटाला का मामला हो या फिर मधु कोरा प्रकरण हो, इन सारे प्रकरणों में जो है सो सरजू राय की क्या भूमिका रही थी ये जग जाहिर है, ये सभी लोग जान रहे हैं। राजनीति के मजे हुए खिलाड़ी हैं और समय के हिसाब से वो अपने आप को राजनीति में अपनी उपस्थिति दर्ज कराते रहे हैं। पिछले चुनाव में दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में जमशेदपुर पश्चिमी से टिकट पाने के लिए उन्होंने अंतिम समय तक इंतजार किया था और जब उनको लगा कि अब टिकट नहीं मिलेगा तो उन्होंने ताल ठोक दिया तत्कालीन मुख्यमंत्री के खिलाफ। और उस समय हेमंत सोरेन का भी सहयोग उनको मिला था, नीतीश कुमार का भी सहयोग मिला था या अन्य और लोगों का भी सहयोग मिला था। रघुवर दास चूंकि मुख्यमंत्री थे, पूरे प्रदेश में उनको दौरा करना था, पूरे प्रदेश को रौंद रहे थे, वो अपने क्षेत्र में समय नहीं दे पाए और या वो हल्के में लिए कि वो चुनाव तो हार ही नहीं सकते। लेकिन नतीजा उनके विपरीत आया, उनके सोच के विपरीत आया।
अब सवाल है कि अब क्या सीन बन रहे हैं। जो जानकारी मेरे पास आई हुई है, भारतीय जनता पार्टी किसी भी कीमत पर जो है सो झारखंड में सत्ता में आना चाहती है और उसके लिए वो पूरा एक फुल प्रूफ प्लान तैयार कर रही है और इस प्लान में जदयू की एंट्री हो चुकी है। यानी आप कह सकते हैं कि चौदह के बाद जदयू फिर से गठबंधन में झारखंड में NDA गठबंधन के तहत शामिल होने जा रहा है, उसको सीटें मिलने जा रही है, जो जानकारी मेरे पास आई हुई है। और उस जानकारी में था कि अगर सरजू राय शामिल नहीं होते तो ये बातें नहीं बन पाती। अब चूंकि केंद्र में जदयू गठबंधन में है, सरकार में शामिल है, भाजपा पूर्ण बहुमत में नहीं है, दो सौ चालीस सीटें ही भाजपा के पास हैं। जाहिर तौर पर उनको चंद्रबाबू नायडू की पार्टी का सहयोग चाहिए, नीतीश कुमार की पार्टी का सहयोग चाहिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। और झारखंड में अगर दो चार सीटें, जो सीटें जदयू के द्वारा जो मुख्य रूप से जो प्रमुखता से कही जा रही है बातें, उसमें जमशेदपुर पूर्वी या पश्चिमी से एक सीट हो सकता है जो सरजू राय के लिए होगा। इसके अलावा मांडू, बाघमारा और झरिया ये विधानसभा की सीटें हैं। हालांकि जदयू की तरफ से जो सीटें की मांग की जा रही है उसमें डाल्टनगंज भी है, लातेहार भी है, इसके बाद भवनाथपुर भी है, तमाड़ भी है, जो इनके खाते में है कि ये जो डिमांड कर रहे हैं। लेकिन जो जानकारी छनकर आ रही है, जो जानकारी छनकर सामने आ रही है कि ajsu जो बारह तेरह सीटों की डिमांड कर रहा है, ajsu को सात सीटों तक ही सीमित करने का प्लान भाजपा के अंदर ऊपरी खेमे में चल रहा है। ajsu को छह या सात सीटें, इससे ज्यादा उनको नहीं मिलने जा रहा है गठबंधन के तहत। और ajsu अब इस स्थिति में भी नहीं है। पिछले चुनाव का जो उन्होंने देखा, स्थिति देखा है, पिछले चुनाव में भाजपा से अलग होने के बाद ajsu की क्या स्थिति हुई थी, भाजपा की भी क्या स्थिति हुई है, ये सभी के सामने पता है कि ajsu को दो सीटों पर संतोष करना पड़ा था, दो सीटें मात्र जीत पाया था ajsu पिछले चुनाव में। बाद में उपचुनाव में एक रामगढ़ की सीटें जीती। भाजपा उन्यासी सीट पर खड़ा होने के बाद इक्यासी में से उन्नासी विधानसभा पर चुनाव लड़ने के बाद भाजपा को पच्चीस सीटें आती है। भाजपा ने भी देखा कि गठबंधन नहीं होने से क्या नुकसान होता है, और अब जदयू के साथ होने की जो बातें आ रही है, तो इसमें जो जानकारी मेरे पास आई है, अभी जो चर्चा चल रही है, हालांकि दिल्ली दरबार में सारा कुछ तय होगा, सारे विषयों पर दिल्ली दरबार में बातें होंगी, जो जानकारी प्राप्त हो रही है, जो जानकारी मेरे पास आ रही है, उसके हिसाब से सत्तर सीटों पर भाजपा चुनाव लड़ेगी, सात सीटें ajsu के खाते में जाएगी और चार सीटें जदयू को मिल सकती है। हालांकि NDA गठबंधन के एक घटक दल हमने भी कल आकर के दावेदारी झारखंड में की, जिसका कोई अस्तित्व झारखंड में नहीं है, लेकिन जीतन राम राम मांझी आते हैं, उनके पुत्र आते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दावेदारी ठोक कर चले जाते हैं। लोक जनशक्ति पार्टी भी दावेदारी ठोक कर जाता है, लोक जनशक्ति पार्टी की तरफ से भी दावेदारी हो रही है। लेकिन जो दृश्य बन रहे हैं, जो चीजें सामने आ रही हैं, उसमें हम का कोई अस्तित्व नहीं है। लोक जनशक्ति पार्टी का कभी जनाधार झारखंड में नहीं रहा है, जदयू का था। अगर आप देखेंगे दो हज़ार के, तो दो हज़ार में समता पार्टी और जदयू को मिलाकर के आठ विधायक थे, पांच समता पार्टी के और तीन जदयू के। समता पार्टी में थे मधु सिंह, रामचंद्र केसरी, बच्चा सिंह, जलेश्वर महतो और रमेश सिंह मुंडा। और इसमें अगर आप देखेंगे तो बाबूलाल मरांडी की सरकार में ये पांचों के पांचों मंत्री थे। उसके बाद जदयू से थे बैजनाथ राम, इंदर सिंह नामधारी और लालचंद महतो। और इसमें से दो मंत्री थे बैजनाथ राम और लालचंद महतो, और स्पीकर का पद इंदर सिंह नामधारी को दिया गया था जब अलग झारखंड राज्य बना था। तो दो हज़ार में आठ विधायक थे जदयू समता पार्टी को मिला के, जो बाद में जाकर जदयू में विलय हो गया समता पार्टी का, तो जदयू के हो गए सभी। और बहुत ही नाच नचायो वाली कहावत जो होती है, तो खूब नाच नचाया था इन लोगों ने बाबूलाल मरांडी की सरकार को। स्थिति तो ये बन गई कि स्पीकर रहते हुए नामधारी जी ने कहा था मेरे पैरों में घुंघरू लगा दे तो फिर मेरी चाल देख ले। और उसके बाद अर्जुन मुंडा राज्य के मुख्यमंत्री बने, नामधारी जी नहीं सेट हो पाए, जिन्होंने उनको आगे किया वही उन, उनके नाम पर फिर पीछे हट गए, मधु सिंह, रामचंद्र केसरी वगैरह जो नेता थे उस समय के। और दो हज़ार पाँच में विधानसभा का पहला चुनाव होता है झारखंड में विधानसभा का। और दो हज़ार पाँच के चुनाव में गठबंधन के तहत अठारह सीटों पर जदयू को अठारह सीटें मिली थी, अठारह सीटों पर चुनाव लड़ा जदयू, जिसमें से छह सीटों पर जीत मिली।
उनके कई कद्दावर नेता हार गए चुनाव में। जीतने वाले में थे देवघर से कामेश्वर दास, एक नया चेहरा आया था। मांडू से खीरू महतो जो प्रदेश अध्यक्ष है, ये भी नए चेहरे के रूप में आए थे। बागमारा से जलेश्वर महतो रिपीट हुए थे। तमार से रमेश सिंह मुंडा रिपीट हुए थे। डाल्टनगंज से इंदर सिंह नामधारी रिपीट हुए थे और छतरपुर से राधाकृष्ण किशोर congress छोड़कर जदयू में आए थे और चुनाव जीते थे। दो हज़ार नौ में चौदह सीट पर चुनाव लड़ा था जदयू गठबंधन के तहत और मात्र दो सीट जीत पाए थे और दोनों ही नए चेहरे जदयू के लिहाज से। छतरपुर से सुधा चौधरी जीती थी और तमार से राजा पीटर चुनाव जीते थे। तो ये स्थिति थी। और उसके बाद दो हज़ार चौदह के चुनाव में जीरो, दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में जीरो, ये जदयू की स्थिति झारखंड अलग राज्य बनने के बाद थी। जो पलामू प्रमंडल का एरिया है, उस एरिया में जब राज अलग अलग राज्य बना था उस समय दबदबा सही मायने में अगर था तो rjd और जदयू का ही था। लेकिन धीरे धीरे करके जो है सो इस क्षेत्र से rjd और जदयू दोनों का ही सुपड़ा साफ हो गया। अब एक दशक के बाद अगर दावेदारी जदयू के तरफ से की जाएगी वहां पर डाल्टनगंज सीट की, जो भाजपा के वहां पर विधायक हैं, भवनाथपुर की सीट जो भाजपा के विधायक हैं, पांकी की सीट जो भाजपा के विधायक हैं, मैं उन्हीं सीटों की बात कर रहा हूं जो दो हज़ार में जदयू के पास था। लातेहार की सीट जहां से बैजनाथ राम अभी झारखंड मुक्ति मोर्चा से हैं, शिक्षा मंत्री हैं, इन सीटों पर बातें नहीं बन पा रही हैं। लेकिन मांडू में जो भाजपा के विधायक थे जे पी भाई पटेल, उन्होंने पिछले लोकसभा चुनाव में जो दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव हुए उसमें उन्होंने congress का दामन थाम लिया और वहां पर स्थिति बन रही है। और सीधे तौर पर जानकारी दे दूं कि खीरू महतो इस सीट पर अपने पुत्र के लिए बैटिंग कर रहे हैं, वो पिच तैयार कर रहे हैं अपने पुत्र के लिए, क्योंकि वो राज्यसभा है और खुद चाहते हैं कि वो उनका बेट उनके बेटे को वो जगह मिले। तो मांडू सीट पर अगर देखा जाए तो एक तरह से ajsu का भी ajsu की भी दावेदारी है, क्योंकि पिछले चुनाव में मात्र दो हज़ार वोट से ajsu के कैंडिडेट चुनाव हारे थे वहां पर। ajsu की भी दावेदारी वहां पर बन रही है। दूसरी ओर बाघमारा में जो विधायक थे भाजपा के ढुल्लू महतो, वो धनबाद से सांसद बन गए हैं। जलेश्वर महतो जब जदयू में थे, अभी congress के कार्यकारी अध्यक्ष हैं, उस समय उनकी वहां पर अच्छी खासी पकड़ थी और पिछले चुनाव में भी जलेश्वर महतो ने नाको चने ढुल्लू महतो के चबवा दिए थे। सात साढ़े सात सौ वोट से ढुल्लू महतो से वो चुनाव हारे थे। लेकिन अभी वो congress के कार्यकारी अध्यक्ष हैं।
और अब वहां पर जो है सो चूंकि भाजपा के जो विधायक थे वो सांसद बन चुके हैं, वो सीट खाली है, वहां पर जदयू दावेदारी कर रहा है। झरिया में भाजपा के विधायक कुंती देवी थी, पहले बच्चा सिंह थे, बच्चा सिंह के बाद कुंती देवी वहां से आई, कुंती देवी के बाद संजीव सिंह आए उनके पुत्र, और अभी पूर्णिमा नीरज सिंह वहां से विधायक है congress पार्टी से। इस सीट पर जदयू दावेदारी कर सकता है अगर दो हज़ार के हिसाब से बातें करेगा तो, अन्यथा उस सीट पर भी दावेदारी का हक जदयू को नहीं बनता है। जमशेदपुर पूर्वी से सरजू राय विधायक हैं। जमशेदपुर पूर्वी से वो चुनाव लड़ना चाहते हैं या नहीं लड़ना, हालांकि उन्होंने अपने बयान में ये कहा है कि पार्टी जहां से भी टिकट दे वो तैयार हैं, चाहे वो जमशेदपुर पूर्वी हो, पश्चिमी हो, धनबाद हो, झरिया हो, ये उनका कहना था, रांची हो, वो चुनाव लड़ सकते हैं। लेकिन जिन सीटों का नाम वो ले रहे हैं उन सीटों पर उनकी दाल नहीं गल सकती है, क्योंकि रांची में भाजपा, धनबाद में भाजपा, झरिया में congress है, और जमशेदपुर पूर्वी में खुद हैं और जमशेदपुर पश्चिमी में बन्ना गुप्ता है। लेकिन ये तय मान के चलिए कि ये जो गठबंधन या ऑपरेशन जो नीतीश कुमार के द्वारा किया जा रहा है, तो नीतीश जान रहे हैं, कहा जाता है नीतीश की राजनीति को समझ पाना बड़ी मुश्किल होती है, और ये बिहार में देखा जा रहा है नीतीश कुमार की राजनीति को लगातार, वो चाहे वो NDA के तरफ से हो या आईएनडीए के तरफ से हो, सीएम का पद उनका नहीं जा रहा है। और अभी केंद्र की सरकार को उन्होंने सपोर्ट किया है, भाजपा के साथ मिलकर उन्होंने लोकसभा का चुनाव लड़ा, अच्छा परफॉर्मेंस रहा भाजपा और जदयू दोनों का बिहार में। और फिर से वो झारखंड में सरजू राय को आगे करके झारखंड में अपनी जो उनकी पिच थी वो जो खराब हो चुकी थी दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में, उस पिच को वो समतल करने जा रहे हैं, उस पिच को वो तैयार करने जा रहे हैं। यानी यहां पर जो है सो ऑपरेशन उनका शुरू होने जा रहा है। अब इस ऑपरेशन में मुख्य वाहक बनाया है उन्होंने सरजू राय को बनाया है, और सरजू राय को पता है झारखंड में कैसे कैसे राजनीति में किस रूप में ले जाना है, और यह भी पता है कि सरजू राय का भाजपा के बड़े नेताओं के साथ अच्छे संबंध हैं, कई बड़े नेता हैं जिनसे उनके अच्छे संबंध हैं, संघ के साथ उनका आर एस एस के साथ भी बहुत अच्छा संबंध रहा है, अर्जुन मुंडा जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं उनके साथ भी उनके अच्छे संबंध हैं, बाबूलाल मरांडी के साथ भी अच्छे संबंध हैं। मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं, पूर्व मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, जो झारखंड में विधानसभा चुनाव के प्रभारी बने हुए, उनके साथ भी उनके अच्छे संबंध हैं।
तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो जो जानकारी आ रही है, जो पहले की सीट जो उनकी थी जमशेदपुर पश्चिमी की, उस सीट पर भाजपा को भी देने से एतराज, उनको जदयू के नाम पर देने में एतराज नहीं है, ऐसी जानकारी मिल रही है। और इसके बाद ही बातें आगे बढ़ी हैं। और इस दृश्य में अगर आप देखें अब ajsu के साथ, जो ajsu लगातार इस ये में था कि ajsu कि हम भाजपा के पास दबाव डाल के ज़्यादा सीटें ले सकते हैं, और भाजपा भी ajsu की राजनीति को समझ चुकी है और भाजपा को पता है कि जिस तरह से जयराम महतो कुर्मी वोट के पक्ष अपने पक्ष में करने के लिए पूरी तरह से, हालांकि कहते हैं कि शुरुआती दिन में ही अगर संगठन में विभेद शुरू हो जाए, और वो विभेद जयराम की पार्टी में शुरू हो गया, जो विशेष में कल मैंने आपको दिखाया था, बताया था। लेकिन इसके बाद भी लोकसभा चुनाव में जयराम की पार्टी ने दिखा दिया उसका भी वजूद झारखंड में है। अगर आप वोट परसेंटेज के हिसाब से देखेंगे तो ajsu से ज्यादा वोट उसको आया हुआ है। भले ही ajsu एक सीट पर चुनाव लड़ी थी, लेकिन ajsu से ज्यादा उनको वोट आया है। तो ऐसी स्थिति में जो समीकरण बन रहे हैं, उस समीकरण में अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं जो है सो ajsu अब इस स्थिति में नहीं है वो किला ठोक करके कहे कि हमको इतनी सीट चाहिए ही चाहिए, जो पिछले चुनाव में हुआ था। और ajsu अब इस स्थिति में नहीं है झारखंड में कि वो अकेले दम पर चुनाव लड़ सके। अकेले दम पर वो चाहे, जैसा पिछले मर्तबा उन्होंने बावन तिरपन सीटों पर चुनाव लड़ा था कि फिर लड़ेंगे, तो वही स्थिति होगी जो दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में हुआ था। क्योंकि लोकसभा चुनाव में ये जो समीकरण अलग होते हैं, ये सही बात है कि लोकसभा चुनाव के में जो मुद्दे होते हैं वो और विधानसभा चुनाव के मुद्दे बिल्कुल ही अलग होते हैं। और ajsu पार्टी ने जिस तरह से सदन, सदन के भीतर लगातार जो मांगे जयराम महतो की पार्टी की है, वही मांगे जो है सो ajsu पार्टी भी लगातार उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान आधारित स्थानीय नीति हो, या ओ बी सी को आरक्षण हो, जातीय जनगणना हो, या फिर कुर्मी को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने का मामला हो, इन सारे मुद्दों को लेकर के लगातार, चाहे वो सुदेश महतो हो, सुदेश महतो ने गैर सरकारी संकल्प लाया था जातिगत जनगणना को लेकर के इसी सत्र में, मानसून सत्र जो समाप्त हुए हैं, और लंबोदर महतो ने कुर्मी को अनुसूचित जाति में शामिल करने का मुद्दा लाया था। बहरहाल ये सारे चीजें चल रही है, लेकिन इसके बाद भी बारह सीटों की दावेदारी नहीं पच रही है। इसलिए नहीं पच रही है, जुगसलाई में जो दावा दावा किया जा रहा ajsu के द्वारा, वहां पर वो भाजपा से पिछले चुनाव में पीछे थी।
चंदन क्यारी की जो दावेदारी की जा रही है, चंदन क्यारी में नेता प्रतिपक्ष वहां से विधायक हैं। लोहरदगा की जो दावेदारी की जा रही है, वहां पर से सुखदेव भगत भाजपा के टिकट में लड़े थे, दूसरे स्थान पर रहे थे पिछले चुनाव में। तो समीकरण इन सीटों पर नहीं बन रहे हैं। रह गए रामगढ़, सिल्ली, बड़कागांव, गोमिया, इन सीटों पर बातें चल रही है। इसके अलावा अन्य दो सीटों पर बातें चल रही हैं। तो जो समीकरण बने हुए हैं उस समीकरण के हिसाब से जो मेरे पास जानकारी आई है, सत्तर, सात और चार का फॉर्मूला चलेगा। जदयू को भी चार सीटें मिल सकती है और इस पर दिल्ली दरबार में बहुत जल्द इस पर चर्चा होने जा रही है। पहले इस विषय पर चर्चा जो है सो प्रदेश स्तर पर होगी और प्रदेश स्तर पर चर्चा होने के बाद ये मामला दिल्ली दरबार जाएगा और दिल्ली दरबार फैसला लेगा कि गठबंधन होना है या नहीं होना है, कितनी सीटें देनी है नहीं देनी है, सारे विषयों पर। लेकिन इतना तय मान के चलिए कि नीतीश का जो ऑपरेशन झारखंड है, नीतीश का जो की जो डिप्लोमेसी है, चुनावी डिप्लोमेसी है, उसके तहत नीतीश कुमार फिर से NDA के फोल्डर में ही रहकर झारखंड में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। इसमें कोई शक शुबा अब नहीं बचती दिख रही है और इसी का परिणाम है कि सरजू राय की एंट्री जदयू में हो चुकी है। और अब देखना दिलचस्प ये होगा कि कब इसकी बैठक होती है और इस बैठक के बाद क्या कुछ फैसले आगे आते हैं। बहरहाल आज के विशेष में इतना ही। आप हमारे साथ जुड़े रहें, हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
आप देख रहे हैं लाइव सेवन।